Good morning everyone, welcome to civil services study. UPPCS की अपनी टेस्ट सीरीज चल रही थी, 72 टेस्ट उसमें कंप्लीट हो गए थे। यह है टेस्ट नंबर 73 और हम इसमें इंडियन पॉलिटी को कवर कर रहे हैं, भारतीय राज्य व्यवस्था। टॉपिक हमारा पार्लियामेंट है, जिसके तीन पिलर होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। तो इससे रिलेटेड हमने अभी तक 80 प्रश्न कंप्लीट कर लिए थे। उसी के आगे से कंटिन्यू करते हैं जहाँ तक हो गया था, यानी ये है क्वेश्चन नंबर 81, 81 से यहाँ पर 100 तक देखेंगे हम, और इसके आगे भी कम से कम 40 प्रश्न और इसमें हम देखेंगे, तभी ये टॉपिक जो है बड़ा टॉपिक, इंपॉर्टेंट टॉपिक किसी भी एग्ज़ाम के लिए कवर होगा। और ये सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। देखिए, इंडियन पॉलिटी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप पहली बार पढ़ोगे तो बाउंसर मारता है, समझ नहीं आता, लेकिन जब इसको दूसरी बार पढ़ लोगे, तीसरी, चौथी, पाँच से छः बार रिवाइज़ कर लोगे तो बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में प्रश्न इससे बनते हैं। करंट अफेयर्स तो है नहीं ये जो हर साल नहीं आ जाएगी, एक बार इसको पढ़ लोगे अच्छे से पाँच से छः बार तो हमेशा काम करेगा आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। न केवल स्टेट पीसीएस बल्कि किसी भी एग्ज़ाम के लिए सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न इससे बनता है, यानी अगला प्रश्न जो इससे बनता है वो है, संसद के किसी एक सदन द्वारा पारित किसी साधारण विधेयक को दूसरा सदन कितने समय के लिए रोक सकता है? इस प्रश्न को आप करेक्ट कर ले जाओगे अगर स्टार्टिंग के क्वेश्चन देखे होंगे तो। और इन सभी टेस्ट की आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। साधारण विधेयक की बात हो रही है, कितने समय के लिए रोक सकता है? छः महीने से अधिक के लिए नहीं रोक सकता, कोई सीमा नहीं है, एक वर्ष तीन महीना गलत। देखिए, संसद के किसी एक सदन द्वारा पारित कोई साधारण विधेयक को दूसरा सदन छः माह से अधिक के लिए रोक लेता है तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति संसद की संयुक्त बैठक बुलाता है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? विकल्प डी, छः महीना। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 82, संसद की संयुक्त बैठक में कोई साधारण विधेयक दोनों सदनों द्वारा पारित होना चाहिए। उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से, उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों की कुल संख्या के बहुमत से, सदन की सभी संख्या सभी सदस्यों की संख्या के बहुमत से, उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के एक तिहाई बहुमत से। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार एग्जाम में पूछा है। संसद की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाते हैं। जब वो बैठक आ जाती है तो उसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? लोकसभा के अध्यक्ष।
तो उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों की कुल संख्या के बहुमत से, ठीक है, दो तिहाई वाला हटा दीजिए, एक तिहाई वाला हटा दीजिए, सदन की सभी सदस्यों की संख्या का बहुमत हटा दीजिए, उपस्थित कितने हैं और मत कितनों ने दिया, साधारण विधेयक की बात हो रही है। तो संयुक्त बैठक में विधेयक को दोनों सदनों में उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों की कुल संख्या के बहुमत द्वारा पारित कर दिया जाता है, तो माना जाता है कि विधेयक को दोनों सदनों ने पारित कर दिया है। क्वेश्चन नंबर 83, लोकसभा में राज्यसभा की प्रथम संयुक्त बैठक किस विधेयक को पारित करने के लिए हुई थी? दहेज प्रतिषेध विधेयक, आतंकवाद निवारण विधेयक, बैंक सेवा आयोग निरसन विधेयक, इनमें से कोई नहीं। पहली संयुक्त बैठक जो राष्ट्रपति ने बुलाई और इसकी अध्यक्षता की होगी लोकसभा स्पीकर ने, तो दहेज प्रतिषेध विधेयक, ऑप्शन नंबर सी। देखिए, लोकसभा में राज्यसभा की प्रथम संयुक्त बैठक दहेज प्रतिषेध विधेयक को पारित करने के लिए हुई थी। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक अभी तक तीन बार बुलाई जा चुकी है। दहेज प्रतिषेध विधेयक के लिए पहली बार बुलाई गई, बैंक सेवा आयोग निरसन विधेयक और आतंकवाद निवारण विधेयक, ये तीनों ऑप्शंस में ही थे। इन सभी टेस्ट की फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। सब्सक्राइब रखिएगा Civil Services Study चैनल को। क्वेश्चन नंबर 84 क्या कहता है? निम्नलिखित में से किस या किन परिस्थितियों में संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाया जा सकता है? जब एक सदन द्वारा पारित विधेयक दूसरे सदन द्वारा अस्वीकृत कर दिया जाता है, यदि एक सदन दूसरे सदन द्वारा विधेयक में किए गए संशोधनों को मानने से इनकार कर दे, एक सदन द्वारा पारित विधेयक को दूसरे सदन द्वारा बिना पारित किए छः माह से ज़्यादा समय हो जाए। उपरोक्त सभी। देखिए सी वाला तो सही है। यदि एक सदन दूसरे सदन द्वारा विधेयक में किए गए संशोधनों को मानने से इनकार कर दे, ये भी है। जब एक सदन द्वारा पारित विधेयक दूसरे सदन द्वारा अस्वीकृत हो जाए, ये भी है। तो डी है इसका आंसर, सारे के सारे ही हैं ये। तो ये साधारण विधेयक ही होगा, ये मनी बिल नहीं हो सकता, संविधान संशोधन विधेयक नहीं हो सकता। तो उपरोक्त सभी परिस्थितियों में संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 85 है, संसद की संयुक्त बैठक का कोरम यानी गणपूर्ति दोनों सदनों की कुल सदस्य संख्या का कितना भाग होता है? एक बटे दस भाग, एक बटे छः भाग, एक बटे तीन, एक बटे पाँच। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। एक बटे दस भाग। देखिए, संसद की संयुक्त बैठक का कोरम यानी गणपूर्ति दोनों सदनों की कुल सदस्य संख्या का कितना होना चाहिए? एक बटे दस भाग। अगला प्रश्न है, संयुक्त बैठक की कार्यवाही संचालित होती है राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार, प्रधानमंत्री की इच्छा के अनुसार, लोकसभा के प्रक्रिया नियमों के अनुसार, राज्यसभा के प्रक्रिया नियमों के अनुसार।
लोकसभा के प्रक्रिया नियमों के अनुसार, ऑप्शन नंबर बी। देखिए, संयुक्त बैठक की कार्यवाही लोकसभा के प्रक्रिया नियमों के अनुसार संचालित होती है, न कि राज्यसभा नियमों के अनुसार। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन, यदि लोकसभा के विघटन से पहले ही राष्ट्रपति ने संयुक्त बैठक बुलाने का नोटिस जारी कर दिया है तो क्या लोकसभा विघटन के पश्चात संयुक्त बैठक आयोजित होगी? बताइए। यदि लोकसभा के विघटन के पहले ही राष्ट्रपति ने संयुक्त बैठक बुलाने का नोटिस जारी कर दिया और लोकसभा विघटित हो गई तो उसके बाद क्या संयुक्त बैठक आयोजित होगी? नहीं होगी। होगी, होगी, किंतु किसी भी परिस्थिति में विधेयक पारित नहीं हो सकेगा। विघटित लोकसभा के बाद संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती, ऐसा प्रावधान है संविधान में क्या नहीं है? पहला भी गलत, सी भी गलत। होगी, ठीक है, होगी और विधेयक भी पारित हो सकेगा, ये नहीं हो सकेगा वो भी किसी भी परिस्थिति में लिखा है तो ये तो बिल्कुल गलत है। तो संविधान के अनुच्छेद 108(5 में उपबंध है कि यदि राष्ट्रपति ने लोकसभा के विघटन से पहले संयुक्त बैठक बुलाने का नोटिस जारी कर दी तो लोकसभा विघटन के पश्चात भी इस अनुच्छेद के अधीन बैठक होगी और विधेयक पारित हो सकेगा। तो विकल्प बी सही होगा ना फिर। क्वेश्चन नंबर 88, राज्यसभा के सदस्यों में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? राज्यसभा के सदस्यों, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इंपॉर्टेंट है प्रश्न, चार हैं, चार में से एक ही सही होगा केवल। राज्यसभा एक स्थायी सदन है और इसे कभी भंग नहीं किया जा सकता। राज्यसभा के दो तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की समाप्ति पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। राज्यसभा के सदस्य चुने जाने के लिए न्यूनतम आयु सीमा तीस वर्ष होनी चाहिए। एक चीज़ इसमें हम ऐड करेंगे, यहाँ इनकरेक्ट बताना है, असत्य है। कौन सा असत्य है? केवल एक ही असत्य है। देखिए, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है, ठीक है। राज्यसभा के सदस्य चुने जाने के लिए न्यूनतम आयु सीमा तीस वर्ष होनी चाहिए, ये भी ठीक है। राज्यसभा के दो तिहाई नहीं बल्कि एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की समाप्ति पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं, ये ठीक है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है और इसे भंग नहीं किया जा सकता, ये गलत है, बी वाला स्टेटमेंट, ए वाला सही है, ठीक है। राज्यसभा के दो तिहाई नहीं बल्कि एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की समाप्ति पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है होना चाहिए यहाँ पर, इसलिए बी है इसका आंसर। तो बी सही नहीं है। देखिए, संविधान के अनुच्छेद तिरासी एक में उपबंध है कि राज्यसभा का विघटन नहीं होगा और राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की समाप्ति पर सेवानिवृत्त होंगे।
तो पहली बार क्या हुआ था? राज्यसभा के प्रथम बैच के दो वर्ष की समाप्ति के बाद एक तिहाई सदस्यों की सेवानिवृत्ति जो हुई थी वो लॉटरी के माध्यम से की गई थी। और राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, राज्यसभा एक स्थायी सदन है। अगर कोई स्टेटमेंट बनाता है कि राज्यसभा का कार्यकाल छः वर्ष का होता है तो गलत। राज्यसभा तो एक स्थायी सदन है, उसका विघटन नहीं हो सकता। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। इसका निर्धारण संविधान में नहीं किया गया है, बल्कि जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के आधार पर तय हुआ है। संविधान के अनुच्छेद चौरासी बी में उपबंध है कि राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी? तीस वर्ष। राष्ट्रपति बनने के लिए पैंतीस, उपराष्ट्रपति बनने के लिए पैंतीस, लोकसभा का अध्यक्ष बनने के लिए, प्रधानमंत्री बनने के लिए पच्चीस। चलिए क्वेश्चन नंबर आ जाइए अब एट्टी नाइन पर। संसद का कोई सदस्य योग्य है या नहीं, इसका निर्णय कौन करेगा? राष्ट्रपति, निर्वाचन आयोग, लोकसभा अध्यक्ष, मंत्रिपरिषद। संसद का कोई सदस्य योग्य है अयोग्य, इसका निर्धारण करता है राष्ट्रपति, और इसके लिए वो राय लेता है निर्वाचन आयोग की। तो ए है इसका आंसर। देखिए संविधान के अनुच्छेद 103 में उपबंध है कि संसद का कोई सदस्य अनुच्छेद 102 एक के तहत योग्य है नहीं, इसका निर्णय राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और उसका निर्णय अंतिम होता है, किंतु इससे पूर्व राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग से राय लेगा और उसी के अनुसार काम करेगा। इंपॉर्टेंट है प्रश्न। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, निम्नलिखित में से किस संशोधन के द्वारा दल बदल कानून में संशोधन किया गया और इसे अधिक सशक्त बनाया गया? चौवालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन, इक्यानवां संविधान संशोधन, इकसठवां संविधान संशोधन। दल बदल कानून में संशोधन किया गया और उसे और अधिक सशक्त बना दिया गया इक्यानवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा। सी है इसका आंसर। देखिए इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा दल बदल कानून में संशोधन किया गया। इसके द्वारा दल बदल कानून को और अधिक सशक्त बना दिया गया। बहुत प्रश्न एग्जाम में बने दल बदल कानून से। क्वेश्चन नंबर 91 पर आ जाइए। संविधान की दसवीं अनुसूची को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? यही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इससे रिलेट करता हुआ एक बहुत पूछा एग्जाम में। बावनवा संविधान संशोधन अधिनियम। और दसवीं अनुसूची को भी याद रखिएगा। संविधान की दसवीं अनुसूची दल बदल कानून से संबंधित है। तो संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध दल बदल अधिनियम से है, जिसे बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के द्वारा संविधान में जोड़ा गया। भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? बारह अनुसूचियां हैं। बारह में क्या क्या है सब इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दसवीं अनुसूची के तहत सदस्य की अयोग्यता के सवालों का निपटारा कौन करता है? दसवीं अनुसूची के तहत कोई सदस्य अयोग्य है या नहीं, इन सवालों का निपटारा कौन करेगा? राष्ट्रपति, निर्वाचन आयोग, प्रधानमंत्री, इनमें से कोई नहीं।
इनमें से कोई नहीं इसका आंसर होगा। अगर वो लोकसभा का सदस्य है तो लोकसभा का अध्यक्ष करेगा, वो राज्यसभा का सदस्य है तो राज्यसभा का सभापति करेगा। दसवीं अनुसूची के तहत अयोग्यता के सवालों का निपटारा राज्यसभा में राज्यसभा का सभापति करता है, लोकसभा में लोकसभा का अध्यक्ष करता है। वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि राज्यसभा के सभापति और लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा दिए गए निर्णयों की न्यायिक समीक्षा हो सकती है। ठीक है, अगर कोई स्टेटमेंट कहता है कि दल बदल कानून से संबंधित राज्यसभा में सभापति का लोकसभा में लोकसभा अध्यक्ष का निर्णय अंतिम होगा, कहीं चुनौती नहीं दी जा सकती, वो स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि न्यायालय में उस चुनौती उसको दी जा सकती है, उसकी न्यायिक समीक्षा हो सकती है। क्वेश्चन नंबर 93 क्या कहता है? चार चार स्टेटमेंट है। निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति संसद सदस्य बनने के लिए पात्र नहीं है? न्यायालय ने घोषणा कर दी है कि वह व्यक्ति विकृत चित्त का है। किसी अपराध में उस व्यक्ति को दो वर्ष या उससे अधिक की सजा हो गई है। ठीक है, सजा होने का मतलब है सजा हो गई, ऐसा नहीं है कि वो जुडिशियल कस्टडी में है। ठीक है, जुडिशियल कस्टडी का मतलब वो तीन महीने भी जेल में हो सकता है, छः महीने भी हो सकता है, एक साल भी हो सकता है, पंद्रह साल पंद्रह महीने भी हो सकता है। ठीक है, मतलब उस पर केस नहीं चल रहा होना चाहिए, वो सजा उसको दे दी गई हो कोर्ट ने। निर्धारित समय के भीतर चुनावी खर्च का ब्यौरा देने में असफल रहा हो वो, छुआछूत, दहेज या सती प्रथा जैसे अपराधों में संलिप्त पाया गया हो। जब किसी व्यक्ति पर केस चलता है ना तो उसे थाने में तो बंद रख नहीं सकते। ठीक है, लॉकअप कितने बड़े हो सकते हैं, इसलिए उसको जेल में डाल देते हैं। तो यहाँ पर ये सारे के सारे जो हैं करेक्ट हैं। ऐसे किसी व्यक्ति, ऐसे कोई व्यक्ति संसद का सदस्य बनने का पात्र नहीं रहेगा, इनमें से कोई एक भी अगर वो होगा तो, तो सारे के सारे हैं डी है इसका आंसर वन टू थ्री फोर। देखिए संविधान में, ठीक है, और ये उपबंध कहाँ पर है? संविधान में भी है और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के आधार पर भी। इन दोनों में किसी व्यक्ति के संसद सदस्य बनने संबंधी पात्रता का निर्धारण किया गया। संविधान में उपबंध है कि कोई व्यक्ति सदस्य, संसद सदस्य नहीं बन सकता यदि न्यायालय ने किसी व्यक्ति को विकृत चित्त घोषित कर दिया है। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में जो अपात्रता है उस अपात्रता के लिए निम्नलिखित उपबंध किए गए हैं। कौन-कौन से? किसी अपराध में व्यक्ति को दो साल या उससे अधिक की सजा हो गई हो, निर्धारित समय के भीतर वो चुनावी खर्च का ब्यौरा देने में असमर्थ हो या असफल रहा हो, उसे छुआछूत, दहेज या सती प्रथा जैसे अपराधों में संलिप्त पाया गया हो। ठीक है, इन तीनों को याद रखिएगा।
इंडियन पॉलिटी पहली दूसरी, पहली बार में तो लगेगी बिल्कुल कितनी टफ है, दूसरी तीसरी बार जब पाँच छः बार रट लोगे, पढ़ लोगे, ठीक है, तो आसान हो जाएगा और इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये ये प्रश्न बदलते नहीं है, घुमा फिरा कर ऐसे ही पूछे जाते हैं। करंट अफेयर्स तो है नहीं जो चेंज हो जाएगी। देखिए संविधान के अनुच्छेद 103 में उपबंध है कि संसद सदस्य अनुच्छेद 102 एक के तहत योग्य है या नहीं, इसका निर्धारण राष्ट्रपति करेगा और राष्ट्रपति का निर्णय अंतिम होगा। किंतु राष्ट्रपति किसी ऐसे प्रश्न का निर्णय लेने से पहले निर्वाचन आयोग की राय लेगा और उसी की राय के अनुसार काम करेगा। एक चीज़ ये भी है, ठीक है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। और दल बदल के मामले में क्या याद रखना है आपको, लोकसभा का अध्यक्ष और राज्यसभा का सभापति सर्वोपरि है, यहाँ पर राष्ट्रपति सर्वोपरि है निर्वाचन आयोग की राय के साथ। ठीक है, दल बदल को कोट करके पूछे तो आंसर कुछ और है, और वैसे राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग की राय के अनुसार। लोकसभा का कार्यकाल क्या है ये प्रश्न, किसी भी परिस्थिति में नहीं बढ़ाया जा सकता, एक बार में छः महीने के लिए बढ़ाया जा सकता है, आपातकाल की घोषणा के समय एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है, आपातकाल की घोषणा के समय एक बार में दो वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है। कोई एक ही सही है इसमें। लोकसभा का कार्यकाल किसी भी परिस्थिति में नहीं बढ़ाया जा सकता, गलत। एक बार में छः माह के लिए बढ़ाया जा सकता है, गलत। आपातकाल की घोषणा के समय एक वर, एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है, ठीक है, तो सी है इसका आंसर। देखिए लोकसभा का कार्यकाल आम चुनाव के बाद पहली बैठक से पाँच वर्ष का होता है, अनुच्छेद तिरासी दो में लिखा है। लोकसभा को पाँच वर्ष से पहले भी राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह पर विघटित कर सकता है और इसके खिलाफ न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। आपातकाल की घोषणा के समय लोकसभा का कार्यकाल एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है, किंतु आपातकाल अगर समाप्त हो गया तो उसके पश्चात उसका विस्तार छः महीने से अधिक नहीं हो सकता। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, काउंटिंग करोगे नंबरिंग में तो नाइन्टी फाइव। निम्नलिखित संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में लोकसभा में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए आरक्षण का उपबंध किया गया है? यानी एस सी एस टी समुदाय के लिए रिजर्वेशन का जो प्रोविज़न है वो किस आर्टिकल में है? अनुच्छेद तीन सौ उनतीस, तीन सौ तीस, तीन सौ इकतीस, तीन सौ तेईस, तीन सौ तीस। देखिए संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तीस में लोकसभा में इनके लिए, इनके किनके एस सी एस टी समुदाय के लिए आरक्षण के संबंध में उपबंध किया गया है। वर्तमान में लोकसभा में इनके लिए आरक्षित सीटों के आवंटन के लिए दो हज़ार एक की जनगणना को आधार बनाया गया है और यह प्रावधान सतासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन के द्वारा किया गया। देखिए अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए आरक्षित क्षेत्रों से केवल वही चुनाव लड़ सकते हैं, किंतु ये जो है सामान्य निर्वाचन क्षेत्र से भी चुनाव लड़ सकते हैं। इन्हें इनकी जनसंख्या के आधार पर, इन्हें इनकी जनसंख्या के आधार पर सीटों का आरक्षण दिया गया है। अनुसूचित जनजाति की सर्वाधिक सीटें हैं मध्य प्रदेश में।
क्वेश्चन नंबर 96 पर आ जाइए। सतासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 का संबंध निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन से है। इस संशोधन के द्वारा निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन में किस जनगणना को अपनाने के लिए कहा गया है? जनगणना उन्नीस सौ इकहत्तर, जनगणना उन्नीस सौ इक्यानवे, जनगणना दो हज़ार एक, जनगणना दो हज़ार ग्यारह। बताइए। सतासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन का संबंध निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन से है। क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जनगणना 2001। देखिए, चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के द्वारा राज्यों के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों का पुनः समायोजन के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना को आधार बनाने के लिए कहा गया। बाद में सतासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन के लिए 2001 की जनगणना को आधार बनाने के लिए कहा गया। ठीक है, सतासीवां संविधान कोट करके पूछ रहा है तो आंसर क्या है? सी, जनगणना 2001। और संसद ने परिसीमन आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बहत्तर और 2002 पारित किया है। चलिए क्वेश्चन नंबर 97 पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 97 में अपने को ढूंढना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? लोकसभा में सीटों का आवंटन प्रत्येक राज्य को उसकी जनसंख्या के आधार पर निर्धारित है। लोकसभा में सीटों का आवंटन उन राज्यों पर लागू नहीं होता जिनकी जनसंख्या 60 लाख से कम है। वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए सीटों का आवंटन 2001 की जनगणना के आधार पर है। वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना के आधार पर है। सिंपल है। जो सी वाला स्टेटमेंट है और जो डी वाला स्टेटमेंट है वो तो एक जैसी बातें कर रहे हैं, यानी इनमें से कोई एक ही गलत होगा, तो पहला वाला दूसरा वाला वैसे ही सही हो जाते हैं। ठीक है, तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्यों के लिए सीटों का जो आवंटन है वो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर है, ना कि दो हज़ार एक की जनगणना के आधार पर। यही अपना आंसर है सी, जो गलत है। तो संविधान के अनुच्छेद इक्यासी दो के काम में उपबंध है कि लोकसभा में सीटों का आवंटन उस राज्य की जनसंख्या के अनुपात में होगा, किंतु यह उपबंध उन राज्यों पर लागू नहीं होगा जिनकी जनसंख्या साठ लाख से कम है। संविधान के अनुच्छेद इक्यासी दो बी में राज्यों को प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित करने संबंधी उपबंध है।
इंपॉर्टेंट है ये वाला पैरा। तो वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्यों के लिए सीटों या स्थानों का आवंटन 1971 की जनगणना के आधार पर किया गया है। इसका उपबंध संविधान के अनुच्छेद बयासी में किया गया है और यह व्यवस्था वर्ष 2000 तक के लिए थी, किंतु चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के द्वारा इसे बढ़ा दिया गया वर्ष 2026 तक। यानी वर्तमान में 24 चल रहा है, शुरू हुआ है, यानी आने वाले दो सालों तक, यानी वर्ष 2026 तक लोकसभा की सीटों या स्थानों में कोई परिवर्तन नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर 97 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा अठारह इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। मतदान का अधिकार वैधानिक अधिकार है, न कि संवैधानिक। लोकसभा में मतदान करने के लिए न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष होनी चाहिए। उपरोक्त में से कोई भी सही नहीं है। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा पच्चीस वर्ष, ठीक है, प्रधानमंत्री बनने के लिए पच्चीस वर्ष। लोकसभा में मतदान करने के लिए न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष, ये तो सही हो गया। मतदान का अधिकार वैधानिक भी है और संवैधानिक भी, ये गलत हो गया। तो बी है इसका आंसर, दूसरा तो सही है। देखिए, संविधान के अनुच्छेद चौरासी बी में उपबंध है कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। लोकसभा में मतदान करने के लिए न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष। एक और चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठासी के द्वारा मतदान करने की न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर कितनी कर दी गई? अठारह वर्ष। संविधान के अनुच्छेद 326 में लोकसभा और विधानसभा में मत देने के अधिकार के संबंध में उपबंध है किसमें? 326 में। अतः मत देने का अधिकार संवैधानिक और वैधानिक दोनों है, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है और लीगल राइट भी है। नंबर 98, वैधानिक को क्या बोलेंगे? लीगल तो कानूनी हो गया, संवैधानिक वैधानिक दोनों। चलिए अट्ठानवे नंबर का प्रश्न है, मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या 500 निर्धारित की गई थी, किंतु दो संविधान संशोधनों के द्वारा इनकी संख्या में वृद्धि कर दी गई। आपको बताना है कि वो दो संविधान संशोधन कौन से हैं इनमें से? छठा, बाईसवां, ग्यारहवां, बयालीसवां, बारहवां, अड़तीसवां, सातवां, इकतीसवां। ये पीसीएस में के लिए बड़े अच्छे प्रश्न होते हैं, इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं आर्टिकल को लेकर। तो ये है पहला सातवां संविधान संशोधन अधिनियम, दूसरा इकतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम, ए है इसका आंसर। देखिए, सातवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा राज्यों का पुनर्गठन किया गया और लोकसभा की सदस्य संख्या 500 से बढ़ाकर कर दी गई 520। अब हुआ इकतीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिहत्तर, इसके द्वारा लोकसभा की सदस्य संख्या 520 से बढ़ाकर 545 निश्चित की गई। इन 545 में से 530 सदस्य राज्यों से आते थे, तेरह सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से आते थे और राष्ट्रपति दो सदस्यों, दो को एंग्लो इंडियन नियुक्त करता था। ठीक है, यदि राष्ट्रपति को ऐसा लगे कि लोकसभा में एंग्लो इंडियन का प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है तो लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? पाँच सौ बावन हो सकती है, जिनमें से 530 सदस्य राज्यों से, 20 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से और दो हो गए एंग्लो इंडियन। अब एक चीज़ और यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट है, एंग्लो इंडियन को लोकसभा में मनोनीत करने का उपबंध जो है पचानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2009 के दो हज़ार नौ के द्वारा वर्ष 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया था, ठीक है। लेकिन जनवरी 2020 में सरकार ने क्या किया, संविधान के अनुच्छेद 104 में संशोधन किया, ठीक है। यह संशोधन माना गया 2019 हुआ जनवरी 2000 में, जनवरी 2020 में। तो भारत की संसद से और राज्य विधानमंडलों में एंग्लो इंडियन को हटा दिया गया। एंग्लो इंडियन की जो आरक्षित सीटें हैं उनको समाप्त कर दिया गया। संसद में कितनी थी? दो थी, राज्य विधानमंडल में एक थी। तो वर्तमान में एंग्लो इंडियन एग्जिस्ट नहीं करते, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 99 पर आ जाइए। दो कथन है यहाँ पर, कौन सा सही होगा? भारत के संविधान में उपबंध है कि लोकसभा या राज्यसभा के मनोनीत सदस्य मंत्री नहीं बन सकते। राज्यसभा और लोकसभा के मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में मतदान नहीं कर सकते। देखिए, जो मनोनीत सदस्य होते हैं, राष्ट्रपति जो मनोनीत करता है, एंग्लो इंडियन भी पहले करता था, अब तो नहीं करते, लेकिन जो राज्यसभा के मनोनीत सदस्य हैं वो उपराष्ट्रपति के चुनाव में तो निर्वाचन कर ही सकते हैं ना, राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचन नहीं करते। तो ये दोनों बोल रहा तो गलत है स्टेटमेंट। भारत के संविधान में उपबंध है कि लोकसभा या राज्यसभा के मनोनीत सदस्य मंत्री नहीं बन सकते। बन सकते हैं, क्यों नहीं बन सकते? दोनों के दोनों गलत। तो इसका आंसर है डी। देखिए, दोनों के दोनों कथन गलत हैं। राज्यसभा के लिए बारह और लोकसभा के लिए दो सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत कर सकते हैं और संविधान इन्हें मंत्री बनने से मना नहीं करता, अर्थात वे मंत्री बन सकते हैं। एक नोट यहाँ पर आपको फिर से बता देते हैं, जनवरी 2020 से एंग्लो इंडियन के प्रावधान को समाप्त कर दिया गया। अब एंग्लो इंडियन एग्जिस्ट नहीं करते। राज्यसभा लोकसभा के मनोनीत सदस्य उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में मतदान कर सकते हैं, किंतु राष्ट्रपति के निर्वाचन में मतदान नहीं कर सकते, ठीक है, इसको याद रखिएगा। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पर विस्तृत कम से कम बनाएंगे प्रश्न बीस पच्चीस आने वाले टेस्ट में। अगला प्रश्न सौवा प्रश्न है, ये सौ प्रश्न हो गए इससे रिलेट करते हुए और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। पहला, राज्यसभा के सभी सदस्य राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं। राज्यसभा के सभी सदस्य यानी 230 के 230 राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों से निर्वाचित होते हैं। क्यों? राष्ट्रपति भी तो मनोनीत करते हैं कुछ सदस्यों को, तो गलत हो गया पहला स्टेटमेंट। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व उनकी जनसंख्या और क्षेत्रफल के अनुपात में किया गया है, जिसकी चर्चा संविधान की पांचवीं अनुसूची में की गई है।
देखिए, राज्यसभा में स्थानों का आवंटन चौथी अनुसूची में है, ये सारी अनुसूची आपको पढ़ लेनी है। वो केवल जनसंख्या के आधार पर है, क्षेत्रफल के आधार पर नहीं, तो गलत हो गया दूसरा भी। तो यहाँ हमको मिले दोनों के दोनों गलत स्टेटमेंट वाले कथन, डी है इसका आंसर, कोई भी सही नहीं है। देखिए, राज्यसभा के कुल 250 सदस्यों में से 238 सदस्य राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा मनोनीत सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं। दो सौ अड़तीस हैं भाई, हाँ, दो सौ पचास हैं, मैंने तीस ऊपर लिख दिया। तो 250 जो सदस्य होते हैं उनमें से 238 जो हैं वो राज्यों की विधानसभाओं के द्वारा मनोनीत निर्वाचित होते हैं और 12 सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व उनकी जनसंख्या के अनुपात में किया गया है, क्षेत्रफल के अनुपात में नहीं। और संविधान की चौथी अनुसूची में इसका निर्धारण किया गया है कि राज्य से राज्यसभा की कितनी सीटें होंगी, उस राज्य से राज्यसभा की कितनी सीटें होंगी, या किस राज्य से राज्यसभा की कितनी सीटें होंगी, ना कि पांचवी अनुसूची में। तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न थे ये। ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बड़ा है, ठीक है। आने वाले दो से तीन टेस्ट में कवर हो जाएगा, अच्छे से इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। देखिए, बहुत ही मोटी बुक है एम लक्ष्मीकांत, पहली बार उसको पढ़ोगे देखोगे तो बाउंसर मारेगा सर के ऊपर से, लेकिन छः से सात बार अगर पढ़ोगे आपके पास है तो उसको क्या करिए, टुकड़ों में तोड़ लीजिए, उसको अंडरलाइन करके पढ़िए, मार्कर का यूज़ कीजिए ताकि अगली बार, तीसरी बार, चौथी बार जब रिवीजन करो तो नया नया कुछ ना लगे। एक तो किताब रंगी हुई कम दुख देती है और जो नई सी होती है वो ज़्यादा दुख देती है। या खुद के हैंड रिटन नोट्स बना लीजिए, वो सबसे ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। क्योंकि राज्य व्यवस्था में संशोधन कभी हो गए दो तीन सालों में छिटपुट, वरना एज it is ये तो वैसे ही रहेगा। इसको पढ़ सकते हैं, बार बार रट सकते हैं इसको। तो ये ट्वेंटी प्रश्न थे ओवरऑल अपने इस टॉपिक से सौ प्रश्नों का इंपॉर्टेंट है। इन सभी का आप फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज भी प्राप्त कर सकते हो Paid Telegram Group को जुड़कर। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। धन्यवाद।